नमस्कार दोस्तों, समय ना लगाओ तय करने में कि आपको क्या करना है, वरना समय स्वयं तय करेगा कि आपका क्या करना है। नमस्कार दोस्तों, राधे राधे। स्वागत है आपका अपने YouTube channel KB Rashifal में। आज हम बात करने जा रहे हैं कुंभ राशि वालों की। कुंभ राशि वालों का 12 जनवरी दिन गुरुवार कैसा रहने वाला है, उन्हें आने वाले समय किन किन चीजों से सावधान रहना होगा और कुंभ राशि वालों को आने वाले समय में वो कौन कौन सी खुशखबरियां मिलने वाली है। तो दोस्तों आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे कुंभ राशि वालों का पारिवारिक जीवन कैसा रहेगा, उनका बिजनेस व्यापार कैसा चलेगा, उनका प्रेम संबंध कैसा रहेगा और साथ ही साथ उनका स्वास्थ्य कैसा रहेगा। तो दोस्तों आज हम इस वीडियो में आज का संपूर्ण राशिफल बताएंगे। अगर दोस्तों आपकी भी कुंभ राशि है तो इस वीडियो को पूरा देखें। दोस्तों आज गुरुवार है, साईनाथ महाराज का दिन है। दोस्तों कमेंट में ओम साईनाथ महाराज जरूर लिखना। दोस्तों वीडियो को लाइक करें और अगर आप चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पर सिलेक्ट करें। अब बात करते हैं दोस्तों आज के पंचांग की। आज का पंचांग है 12 जनवरी 2023 दिन गुरुवार। आज की तिथि है पंचमी। आज का नक्षत्र है पूर्व फाल्गुनी नक्षत्र। पक्ष चल रहा है कृष्ण पक्ष। दोस्तों आज सूर्यदेव उदय होंगे सुबह सात बज के आठ मिनट पे। सूर्यदेव अस्त होंगे शाम पांच बज के चौवालीस मिनट पे। दोस्तों आज का शुभ समय सुबह दस बज के पैंतालीस मिनट से दोपहर बारह बज के छब्बीस मिनट तक रहेगा। अगर दोस्तों कोई शुभ काम करना है तो इसी समय करें, आपके लिए शुभ रहेगा। और साथ ही साथ आज का अशुभ समय दोपहर एक बज के छब्बीस मिनट से दोपहर तीन बज के सात मिनट तक। दोस्तों आज आपका लकी नंबर है दो और लकी कलर है गुलाबी। अब बात करते हैं दोस्तों आज के चाणक्य नीति ज्ञान के बारे में। चाणक्य जी कहते हैं पत्नी हमेशा पति से छुपा कर रखती है ये तीन बातें। जी हाँ दोस्तों, सर्वप्रथम है पैसे की बचत। जी हाँ दोस्तों, पति से मिलने वाले घर खर्च के पैसे को हमेशा पत्नी छिपा कर रखती है, क्योंकि वो पैसे को भविष्य में किसी भी संकट की स्थिति से निपटने के लिए बचा कर रखती है। नंबर दो, बीमारी के बारे में। शादी के बाद पत्नी अपने पति को किसी भी प्रकार की परेशानी नहीं होने देना चाहती, यही वजह है कि वो अपनी बीमारी की बात भी पति से छुपाती है। नंबर तीन, अपनी इच्छाएं। दोस्तों, पत्नी हमेशा पति से अपने मन के भीतर छुपी हुई इच्छाओं को छिपा कर रखती है। कई बार वह चाहकर भी प्यार का इजहार नहीं कर पाती। साथ ही रोमांस को लेकर भी वो अपने पति के सामने अपने विचार रखने में कतराती है। तो दोस्तों, आज का चाणक्य नीति ज्ञान आपको पसंद आया तो एक लाइक जरूर कर देना। अब बात करते हैं दोस्तों आज के कुंभ राशि फल के बारे में। कैसा रहेगा आपका आज का दिन, आइए जानते हैं। तो दोस्तों, आपकी शाम कई जज्बातों से घिरी रहेगी और इसलिए तनाव भी प्रदान कर सकती है। परंतु दोस्तों, ज्यादा चिंता करने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि आपकी खुशी आपकी निराशाओं के मुकाबले आपको ज्यादा आनंद देगी। दोस्तों, अटके हुए मामले और घने होंगे, वह खर्चे आपके दिमाग पर छा जाएंगे। अटके घरेलू कामों को अपने जीवन साथी के साथ मिलकर पूरा करने की व्यवस्था करें। आज के इस खूबसूरत दिन प्रेम संबंध में आपकी सभी शिकायतें गायब हो जाएंगी। दफ्तर में कोई आपकी योजनाओं में अड़ंगा लगा सकता है, इसलिए आंखें खोल कर रखिए और अपने चारों तरफ हो रही गतिविधियों के प्रति सजग रहें। अगर आप अपने घर से बाहर रहकर अध्ययन या नौकरी करते हैं तो आज के दिन आप खाली समय में अपने घर वालों से बात कर सकते हैं, जिससे आपको दिली खुशी हासिल होगी। दोस्तों, घर की किसी खबर को सुनकर आप थोड़ा भावुक भी हो सकते हैं। शादी के बाद वैवाहिक जीवन में प्यार सुनने में मुश्किल जरूर लगता है, लेकिन आप आज महसूस करेंगे कि यह शब्द मुमकिन है। साथ ही आपको बताएं, आज भाग्य आपके पक्ष में है। लाभ के नए रास्ते सामने आएंगे एवं लंबे समय से चली आ रही कोई चिंता दूर हो सकती है, जिससे मन को शांति मिलेगी। आर्थिक मामलों में कोई पक्का और महत्वपूर्ण फैसला भी सफल रहेगा एवं अपने विरोधियों की हरकतों को नजरअंदाज ना करें। छोटी सी बात पर किसी से विवाद हो सकता है, इसलिए गुस्से पर काबू रखना जरूरी है। बच्चों को तनाव मुक्त करने के लिए उनके साथ कुछ समय अवश्य बिताएं।
कामकाज को लेकर स्पष्ट लापरवाही के कारण नुकसान हो सकता है। साथ ही दोस्तों, पार्टनर से विवाद बढ़ता हुआ आज नजर आ सकता है, इसलिए स्वयं पर संयम रखें। साथ ही आपको बताएं, आप अपने दिल और दिमाग के बीच खिंचा हुआ महसूस कर रहे हैं, क्योंकि विचार और रिश्ते आपसे बहुत कुछ मांग रहे हैं। आप एक ऐसी जगह में खुश रहेंगे जहां आप रचनात्मक हो सकते हैं और अपनी बुद्धि को व्यस्त रख सकते हैं। बड़ों का ख्याल रखें जिन्होंने आपका ख्याल रखा है। घर पर परियोजनाओं या नवीनीकरण में सहायता करें। साथ ही पैसे से लेकर रोमांस तक सब कुछ ठीक हो रहा है। अब कुछ नए कौशलों को तराशने के लिए बहुत ही अच्छा समय। दोस्तों, चल रहे मामलों को समेटें और नए अवसरों की तलाश करें। आप केवल वही पाएंगे जो आप ढूंढ रहे हैं, इसीलिए आशावान बने रहें और आप देखेंगे कि आपकी इच्छाएं पूरी होती जा रही। साथ ही आपको बताएं, ध्यान रहे दोस्तों, यह समय अपने लक्ष्य के लिए गंभीरता से कोशिश करने का समय। आपको बहुत जल्दी इसका फल भी प्राप्त होगा। आप अभी कुछ बातों के बारे में सोच रहे थे, उनको कार्यान्वित करने का समय आ गया है। आपको अपना सारा ध्यान अब इसी पर लगाना चाहिए। हालांकि आप इसके कारण बहुत व्यस्त रहेंगे, लेकिन आपको इसका अच्छा फल भी जल्दी मिलेगा और आपकी सफलता की इच्छा प्रबल बनेगी। अब बात करें दोस्तों आपके लव लाइफ की, आपका प्रेम जीवन कैसा रहेगा, आइए जानते हैं। तो दोस्तों, आज के माहौल में ही प्यार भरा है। अपने पार्टनर के लिए कोई विशेष योजना बनाकर उन्हें सरप्राइज दे सकते हैं। दोस्तों, अगर आप किसी संबंध में तो यह सबसे अच्छा समय जब आपको अपने संबंध का शुरुआती जादू वापस लाने की कोशिश करनी चाहिए। इसके लिए शायद मित्रों के साथ वाइल्ड पार्टी की जगह अपने पार्टनर के साथ कुछ एकांत और अंतरंग समय बिताना अधिक अच्छा रहेगा। जो अकेले हैं उनकी मुलाकात अपने होने वाले साथी से हो सकती है। अब बात करें दोस्तों आपके आज के व्यापार और कैरियर की, तो दोस्तों जिन परियोजनाओं पर आप लंबे समय से लग्न के साथ कार्य कर रहे थे, इस मोड़ पर आप उन्हें सार्वजनिक कर सकते हैं और इस तरह से आप अपनी शैली में मंच पर आगे की ओर शान से रुख कर सकते हैं। आपके कार्य की विशेषता आपको सम्मान दिलाएगी।
जब यह सबके सामने आएगी। पर याद रहे, आपकी गोपनीयता बनाकर रखनी चाहिए, वरना गोपनीयता ना बनी रहेगी तो यह समय के अनुसार परिवर्तित हो जाएगी। तो दोस्तों, ये था आज का कुंभ राशि का राशिफल। रोज की कुंभ राशि देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ऑल पर सिलेक्ट करें। आपका दिन शुभ हो। नमस्ते दोस्तों, राधे कृष्णा।